नमस्ते, मेरे वीडियो में आप सभी का स्वागत है। कैसे हो आप सब? आशा है आप सब अच्छे होंगे। तो आज muli ke parathe लाई हूँ जो बिल्कुल आसान तरीके से बिल्कुल फटेंगे नहीं और इस तरह से banaenge तो आपके घर वाले बहुत ही पसंद करेंगे और mang mang कर खाएंगे। तो देखिए पत्तों को कट कर लिया है और इसे भी muli को भी छील लिया है। धोकर पत्तों को हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो इसे दरदरा सा पीस सकते हो आप, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। देखिए बस इस तरह से चलेगा। पत्तों को इस तरह से पीस लीजिए और एक ग्रेटर या कद्दूकस लेकर इस तरह से कद्दूकस कर लीजिए muli को। फ्रेंड्स जो नए हैं चैनल पर ज़रूर सब्सक्राइब कर ले चैनल को और लाइक ज़रूर कीजिए चैनल को और वीडियो को लाइक करें, फॉलो भी कीजिए। देखिए इस तरह से पूरा कद्दू कर कद्दूकस कर लेने के बाद इस तरह से दबा दबा कर जूस को अलग कर लेना है, जैसे कि वीडियो में मैं दिखा रही हूँ इस तरह से, क्योंकि इसका जूस को भी हम यूज़ करेंगे। तो देखिए इतना सारा जूस आया है तीन muli का। तो अब इस muli का हम देखते हैं यूज़। अब इसे हम आगे देखेंगे। तो गैस जलाकर कढ़ाई को गरम कर कीजिए और ज़रा सा ऑयल डालिए, बिल्कुल ना के बराबर ऑयल, आधा स्पून ऐसा, और ज़रा सा जीरा, सरसों और हींग और राई डालिए और ज़रा सा अजवाइन भी डालिए और घिसा हुआ muli और उस ग्राइंड किया हुआ पत्ते को भी डालकर अच्छे से चला लेना है जब तक कि इसका पानी पूरा सूख जाए। तो कुछ हल्के मसाले भी इसमें डाल रही हूँ, जैसे कि लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक डालिए इसमें, और हो सके तो ज़रा सा गरम मसाला डालिए। अगर आपको यहाँ पे कुछ पसंद है मसाले तो उसको आप डाल सकते हो। आप मसाले अपने हिसाब से रखिए, जैसे कम ज़्यादा। तो मैं बच्चे के लिए बना रही हूँ, बच्चे बड़ों के लिए, तो ज़रा कम डाली हूँ सब कुछ, हल्का हल्का। अब इसे इतना भूनना है कि इसका पानी पूरा सूख जाए, कहीं भी ये गीला ना रहे, इसका ध्यान रखिए। बिल्कुल ड्राई हो जाना है ये इस तरह से। अब इसे ठंडा होने छोड़ने के बाद हम यहाँ पे आटा गूँथ लेते हैं। दो कप gehun Ka aata ले रही हूँ मैं। अब इसमें डालिए ज़रा सा साल्ट और ये जो muli का पानी है, muli का पानी को भी पहले डालकर मिला लेते हैं। साल्ट डालकर अच्छा मिलाइए और उसके बाद muli का पानी डालें। जो जूस बाहर आए उसे निकाल के डाल दीजिए और देख लीजिए कि अगर कितना ज़रूरत है उसके हिसाब से पानी डालते हुए बिल्कुल सॉफ्ट डो बनाना है।
पराठे बना रहे हम muli ke parathe तो डो को बिल्कुल सॉफ्ट रखना है तो पानी देखते हुए डालिए और सॉफ्ट डो गूँथ लीजिए। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स, फॉलो करें। देखिए आटा गूँथ गया है, अब इसे 10 मिनट के रेस्ट दे देते हैं। अब रेस्ट देने के बाद अब जो हम muli को अच्छे से फ्राई करके रखे हैं, देखिए कितना ड्राई हो गया और ठंडा भी हो गया। इस तरह से बॉल बना ले। अब बॉल बनाने के बाद 10 मिनट के बाद आटा जो हम एक ही हम इसका भी बॉल बना के हम पराठा बनाना शुरू करते हैं। तो वीडियो में दिखाया जैसा आप पराठा भरिए, बिल्कुल फटेंगे नहीं और बहुत ही अच्छे से आते हैं। बाकी को ढक दीजिए, सूख सूख जाता है आटा। तो इस तरह से आप बेल लीजिए हाथों से पहले बॉल रखने के लिए इस तरह से बना ले। उसके बाद चारों साइड से इसको बंद कर देना है बॉल को अंदर रखते हुए। अब इसे अच्छे से हल्के हाथों से पराठा बनाना है, ज़्यादा दबाना नहीं है। हो सके तो थोड़े हाथों से बना लीजिए। उसके बाद सूखा आटा डालकर हल्के हल्के हाथों से ही हम पराठा बेल लेंगे। देखिए इसी तरह से सारे पराठे बना लीजिए। वीडियो में दिखा रहे हैं ना, बिल्कुल बिल्कुल फटते नहीं, बहुत ही टेस्टी बनते हैं इस तरह से। अब आपको चिंता भी नहीं है, बच्चे को भी आप खिला सकते हो आराम से पराठे। इसी तरह से सारे पराठे बना लीजिए। किनारों को अच्छे से बंद करने के बाद हल्के हल्के हाथों से बेलना है सूखा आटा डालकर। फ्रेंड्स मेरे चैनल पर बहुत सारे वीडियो है, मेरे चैनल पर जाकर आप ज़रूर देखिए। अब गैस जलाकर एक तवा गरम कीजिए और रोटी को हल्का हल्का दोनों साइड सेक लेना है। गैस को तेज़ ही रखिए, उसके बाद हम कम करेंगे। देखिए दोनों साइड पलटने के बाद आप इसमें ऑयल या घी मक्खन जो भी है आप लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पे ऑयल डालकर, cooking ऑयल डालकर पराठा बना रही हूँ। जब दोनों साइड हल्का सिकने के बाद आंच को मीडियम रख दीजिए गैस को और पराठे को अंदर का कच्चापन जाते तक अच्छे से सेक लेना है। देखिए पलटते हुए ऐसे अंदर तक कुक हो जाए पराठा। इस तरह से दोनों साइड बढ़िया सेक लीजिए। सेक कर आप इसे अपने मनपसंद सब्जी सॉस के साथ सर्व कर सकते हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करें फ्रेंड्स। आशा आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। Muli के इजी पराठे आप इस तरह से बनाइए, आपको बहुत ही पसंद आने वाले। इसका टेस्ट का तो बता ही नहीं सकती कितना अच्छा टेस्ट है इसका। देखिए, thanks for watching friends, thank you.